जुनूरियत की बात करें तो शो में आप सभी को बताते चलें कि बिक्ट्वेस चाचुका है इलाही ने भाटा फोर कर दिया है जॉर्डन का ऐसी सचाई साब ने रख दी है जिसे सुनकर सबके होश उड़ गए है जी यहाँ जॉर्डन एक 5 साल की बेटी का भाप है यह बात चानने के बाद तो घर वाले जो है वो बस हक्के बक्के ही रहे हैं अब यहाँ पर इलाही का साफ कहना है कि अब उसे वो डाइवोस दे और इस बेटी को अपनी बेटी को अपना नाम दे यहाँ पर Jordan मना कर देता है और कहता है कि नहीं अभी 30 दिन कंप्लीट नहीं हुए हैं मैं अभी कुछ भी नहीं करूगा मैं भी तुम्हें डाइवोस नहीं दूगा लेकिन यहाँ पर Jordan की दादा जी बंदूग लेकर आ जाते हैं और Jordan पर तान देते और कहते हैं कि तुझे अदमी के लिए कुछ भी नहीं बचा है और ना ही कुछ जूट बोलने के लिए इसलिए वो टाइवोस के पेपर पर साइन कर देगा इलाही अजाद हो जाएगी लेकिन वो जहान से शादी नहीं करेगी क्योंकि वो चाहती है कि जहान और सीरत की शादी हो जाए और जहान ने की शादी के लिए हाँ कर दिया है देखना ये है कि क्या सीरत और जहान की शादी हो पाएगी या एन मौके पर कुछ ऐसी बड़ी अन्होनी घटना घटी की जिससे कि ये शादी रुप जाएगी और जहान की बीवी जो है वो कोई और नहीं बलकि इलाही ही बन जाएगी फि इतना ही मरीशा से नहीं कि रिपोड़ वेप्टों थेगे